आपको बता दें कि चीन ने एक रिसर्च के लिए बलून छोड़ा था। जानकारी दें कि ये अपने रास्ते से भटक गया और हुआ ये कि ये अमेरिका के एयर स्पेस में पहुँच गया। जैसे ही अमेरिका के एयर स्पेस में पहुँचा तो वहाँ की एयरफोर्स ने इसे डिटेक्ट किया और ख़तरनाक विमान कहे जाने वाले एफ़ ट्वेंटी टू से एक मिसाइल दाग कर इसे वहाँ का वहीं ख़त्म कर दिया। और इससे पहले air Indian American air force ने ये जानकारी ली कि ये जैसे ही ये समुद्र के ऊपर आएगा, वहाँ से इसे मार गिराया जाएगा। ये एक ऐसी मिसाइल से मारा गया है जिसकी कीमत चार करोड़ रुपए है और ये इंफ्रारेड से डिटेक्ट करती है अपने टारगेट को। तो जैसे ही टारगेट इसके नज़दीक आया, इसने ब्लास्ट कर दिया। लेकिन चाइना कुछ और कह रहा है। चाइना के कहने का मतलब ये है कि ये जो अमेरिका ने कृत्य किया है, वो अमेरिका ने अपनी ताकत दिखाई है। इससे इंटरनेशनल लॉ होते हैं, उसे तोड़ा गया है। क्योंकि इंटरनेशनल लॉ में ये जानकारी है कि कोई भी सैन्य गतिविधि नहीं होनी चाहिए और रिसर्च के लिए ये बहुत ज़रूरी है। लेकिन अमेरिका ने इन सारी खबरों का खंडन किया और ये पूरी तरीके से जानकारी करने की कोशिश की कि ये जासूसी जो आपका बलून है, वो क्यों अमेरिकन एयर स्पेस में आया। तो इसलिए अमेरिका ने उसे और इस बलून का मलबा करीब दस किलोमीटर में समुद्र में फैल गया है, जिसे पता करने की कोशिश की जा रही है कि ये मलबा क्या है, इसके अंदर क्या है, कोई रेडियो एक्टिव चीज़ तो नहीं है, बायोलॉजिकल अटैक तो नहीं है, इस टाइप की चीज़ें। लेकिन चाइना का कुछ और ही मानना है। चाइना मानता है कि इस टाइप की चीज़ों करने से जो आपके रिलेशन होंगे अमेरिका के और चाइना के, वो और ज़्यादा संकट में आएँगे। इससे अफरा तफरी मची हुई है। ये इस टाइप का जो बलून था वो दो तीन दिन पहले डिटेक्ट किया गया था। और एक और बात, अमेरिका के विदेश मंत्री ने इस चीज़ को गलत ठहराया है कि चाइना इस टाइप की फालतू की हरकत करके इंटरनेशनल लॉ को डिस्टर्ब कर रहा है। चाइना के विदेश मंत्री को कहते हुए अमेरिका के विदेश मंत्री ने ये बताया कि इस टाइप की कोई भी हरकत की जाएगी, उसका मुँह तोड़ जवाब दिया जाएगा। Thank you so much, thanks for watching, like and subscribe my channel.